So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो यार कल आपका SST का पेपर है और इस वीडियो के अंदर है ना मैं आपको एक ऐसी चीज देने वाला हूं, रामबाण बोल सकते हो उसको, एक ऐसा रामबाण देने वाला हूं, अगर तुमने उसका यूज कर लिया ना, मैं आपको अश्योरिटी देता हूं, गारंटी देता हूं, वारंटी देता हूं, जो मानना है वो मान लो, मैं आपको बता रहा हूं, अगर तुमने उसका अच्छे से यूज कर लिया ना, तुम मतलब SST के अंदर फोड़ के आ जाओगे, सच बता रहा हूं मैं। वो चीज क्या है, मैं आपको ना 10 सैंपल पेपर देने वाला हूं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, टोटल मैं आपको 10 सैंपल पेपर देने वाला हूं। ये एक वेबसाइट है www.4ono.com, ये इस वेबसाइट पे मैंने कल देखे थे ये सैंपल पेपर, बहुत ही बढ़िया लगे, इसीलिए मैं आपको ये सैंपल पेपर रेकमेंड कर रहा हूं। कंप्लीटली फ्री में ये सैंपल पेपर आपको मिल जाएंगे, मैं ही प्रोवाइड कर दूंगा। और मेरे को पता है तुम ये बात सुन के ना सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे और डाउनलोड कर लोगे, पहले मेरी बात सुनो, ठीक है। अब मेरे को पता है तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम 10 सैंपल पेपर सोल्व करोगे। बहुत सारे बच्चे पता है अभी क्या करेंगे, वो डाउनलोड तो कर लेंगे सैंपल पेपर को, बैठेंगे फिर सोल्व करने लगेंगे, एक पेपर में फिर 2.5 घंटे लगाएंगे, 25 घंटे लग जाएंगे इस हिसाब से। तो ऐसे नहीं करना है। जो मैं आपको 10 सैंपल पेपर दे रहा हूं ना, उनको क्या करना है, एनालाइज करना है, लिख लिख के सोल्व मत करना, लिख लिख के सोल्व करने वाला टाइम जा चुका। आज आपको वो 10 सैंपल पेपर मैं जो दे रहा हूं उनको थोरोली एनालाइज करना है, देखना है, अच्छा ये क्वेश्चन है ये मेरे को आता है, अच्छा ये क्वेश्चन है ये मेरे को आता है, ऐसे हर क्वेश्चन को पढ़ना है और एनालाइज करना है कि इन दसों के दसों सैंपल पेपर में से ऐसे कौन कौन से क्वेश्चन है जो बार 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 रिपीट हो रहे हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा चांसेस है जो क्वेश्चन इन सैंपल पेपर में रिपीट हो रहे होंगे ना, ये आपके पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। तो इन दसों के दसों सैंपल पेपर को अच्छे से एनालाइज करना है। और मैं आपको ना अगली वीडियो के अंदर chapter wise previous year question भी देने वाला हूं, ऑलमोस्ट वो रेडी हो चुके हैं, ठीक है, मैं पीडीएफ बना रहा हूं उनका, और अगली वीडियो में आपको chapter wise previous year question मिल जाएंगे। तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो अभी मैंने आपको बता दिया उन दसों सैंपल पेपर को क्या करना है, लिख लिख के सोल्व नहीं करना है, हर सैंपल पेपर को थोरोली रीड करना है, देखना है कि कौन कौन से क्वेश्चन है जो आपको आते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन है जो आपको नहीं आते, जो नहीं आते उनको पढ़ो, सिंपल। और एक पैटर्न को नोटिस करने की कोशिश करना कि हर सैंपल पेपर में कौन से क्वेश्चन है या कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसमें से ज्यादातर क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उस टॉपिक को अपना स्ट्रॉन्ग कर लेना, ठीक है। ये लास्ट चांस है, इसलिए मैं आपको ये जो सैंपल पेपर दे रहा हूं। और 10 सैंपल पेपर बहुत होते हैं, अगर 10 सैंपल पेपर आप कर लेते हो ना भाई, तुम्हें ना मतलब आग लगाने से कोई रोक नहीं सकता। तो किसका वेट कर रहे हो, जल्दी से जाओ यार, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, उस पर जाके क्लिक करो और डाउनलोड करो उन सभी सैंपल PAPERS को। सारे सैंपल पेपर आपके सीरियल वाइज अच्छे से अरेंज कर रखे हैं मैंने, ठीक है। और जाते जाते यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगली वीडियो में आपको मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देने वाला हूं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो गाइज मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day.